हेलो फ्रेंट्स गुड मॉनिंग सस्रियाकाल अधाव आज हम आपको असेंचर के इंट्रव्यू के बारे में टेक्निकल राउंड और नो टेक्निकल राउंड के बारे में बताएंगे ठीक ही तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो यह जब भी इसका यह इंट्रव्यू हो भी थी ठीक है फिलिपिन कंट्री में ठीक ही तो यह उस टाइम बेसिकली सतर से असी इंपलोई थे इसके पास असेंचर के बास जब इसकी शुरुवात की गई और आज अगर हम 33-34 साल के बाद देखते हैं तो इसमें साड़े साथ लाग इंपलोई हैं वर्डवाइड तो और यह जो अपने कस्टमर को कस्टमर स्पोर्ट से लेटर और उसके बाद यह आउट सोर्सिंग तक का सारा टेक्निकल काम देखती है ठीक है तो इसके सबसे पहले नों टेक्निकल राउंड के बारे में बात करते हैं तो बहुता बोकैबलरी होती है इसमें प्रोपोजिशन सब्सक्राइब करने तो एक मिनिट में लगवा एक क्वेशन सब्सक्राइब तो बहुत मतलब यह भी नहीं बहुत सकते हैं लेकिन हां ठीक है अप तूदा मार कहिए आप इसको अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है अगर आपका टेक्निकल राउंड में प्रैक्टिस स्थिक है 15 थे दोनों में से 30 कॉश्चन होगे और यह टो लोगले हैं विसी कलि 75 बोलेएं ठीक है तो अगर हम बात करते हैं यहां पर तो रिटन टेस्ट जो है एह अचार इंटर भी प्लस एह 4 इंटर्व्यू प्लस टेकनिकल इंटरेव्यू ठीक है निवे तो क्वेश्च उसके बाद quantitative aptitude 10 questions उसके बाद mental ability के 10 questions तो यह 35 question यहाँ पर हो गए और जो technical round में है यह इनके 20 question है ठीक है और उसके बाद यहाँ पर 20 question है C language के और 20 question है C++ के ठीक है जो 40 question यह हो गए लगभग 75 question हो गए यहाँ पर तो बोलते हैं आप अप्टिटूड के लिए आप बिसी के लिए आरेस अगरवाल फोलो कर सकते हैं ठीक है एनफ है इसके टेक्निकल राउंड को क्रेक्ट करने के लिए और आरास अगरवाल बिसी के लिए इंडिया में जो भी टेक्स होते हैं और जो टेक्निकल राउंड बोलते हैं उनको मैक्सिमूम यह कबर कर देती है आरेस अगरवाल ठीक है तो जब हम कि सी के बारे में बात करते हैं तो यह बोलते हैं जो सी के basic questions है उनमें यह आप इसली उनको क्रैक कर सकते हैं ठीक है और जब सी अब ऐसी प्लस ब्लस के बारे में बात करते हैं तो अब सी प्लस के बारे में बात कर रहे हम तो यह सबसे पहले polymorphism क्या होता है inheritance क्या होता है virtual functions क्या होते है और constructors क्या ओते हैं ठीक है तो यह important topics स आफ चो टेक्निकल राउंड होंगे आफके फिरीबल्स वाला टोपिक है पॉइंटर्स वाला टोपिक है ठीक है तो आप ईजली कर सकते हैं इसको और उसके बरहे में बात करते हैं बहुते हैं जाब एच्छार लेबल गा इंटर्विफ होता है तो उससे पहले सबसे पहले पूछते हैं आपके कि आप अपने बारे में बता हो ठीक है उसके बाद आपके स्ट्रेंथ एंड विकनेस किया है आपको पुरा पता होना चाहिए इसके बारे में ठीक है पास्ट में आपने क्या अचीव किया है ठीक है जो भी आपके परजेक्ट तो आगर टेंथ के बाद डॉप कर लिए तो वह आपके बस पर्टिकूरर रिजन उना चाहिए उसको कि हाँ भी आपने इक उसमें कुछ इंप्रूब किया अपने आपको एसा नहीं है कि हाँ जी आपने कोई प्रेसेंटेज इंप्रूब ने किया ना कहीं आप किसी कॉलिज में स्लेक्ट हुए हैं तो वह कहीं ना कहीं लूप होज बन जाते हैं अपके स्टडिस में ठीक है ताकि आप उसको प्रॉपर्ली हैंडल कर सोगो इस तरह के कॉश्चन को ठीक है अगर अगर आप री लिकुट करते हैं कि हाँ भी आपने अप कंपनी के साथ आयप कर लिया है कि कंपनी में अप स्लेक्ट होगे तो आप कहीं भी रेडियो ने चाहिए री लिकुट होने के वहले बुलते हैं ठीक है यह जो ऑद कहले होने चीप्र और इसके बाद सिस्ट्म वेलबन लाइफ साइकल के आपको पूरा रहना चाहिए है कि हां भी सिस्ट्म ड़्ये होता है क्या अपने पर प्लाइब लाइफ साइकल सरी सबसे बहुंए मिने इस सिस्ट्रम बोल दिए बारे में बताएं और उसके बाद आवाउट memory management in operating system ठीक है यह operating system में मैमरी को कैसे manage कर सकते हैं ठीक है तो वह चीज़ है और उसके बाद Unix की जो basic commands होते हैं उनके बारे में पता होना चाहिए ठीक है link list क्या होती है और उसके बाद TCB और IP and OSI model ठीक है तो यह basically हम वह है जो internet में use करते हैं transfer control protocol and internet protocol ठीक है और उसके बाद उपस के बारे में बाद करते हैं तो यह वाला इसमें कब्र होता है thank you so much अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किजिए subscribe किजिए thank you so much